दोस्तो बहुत सारे भाया कमेंट करते हैं जो अंडा से जादा से जादा कैसे चुजा निकाले इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिए बिना स्क्रीप करके सब पता चल जाएगा इस वीडियो में जो आप लोगों को दिखाऊंगी लाइप प्रूफ कैसे अंडा बैठाना है चलिए देखिए अभी वीडियो में जो फिमेल बार्स दिख रहा है वो मेरा बार्स अंडा में बैठने के लिए रेडि हो गिया ओ फिमेल बार्ट्स गैरा पीस अंडा दे दिया और नहीं देगा अभी ओ अंडा में बैठेगा अंडा कैसे बैठाना है मैं लाइब आब लोगों को देखाऊंगी कैसे ज़्यादा से ज़्यादा चुजा निकले पहले ऐसे बांस का काटरी लेजिए और टायर को साथ ऐसे बांद लेजिए मैं जैसे बांद लिया उसके बाद ऐसे काटरी में धान का पेड़ को छोटा-छोटा काटके भर दीजिए मैं जैसे दिखा रहा हूँ अब लोगों को ऐसे काटना पड़ेगा ज्यादा बड़ा नहीं और ज्यादा छोटा भी नहीं है उसके बाद अच्छा से काटरी भर दीजिए और अच्छा से चारो पास दे दीजिए चारो पास अच्छा से दबा देना ऐसे उसके बाद च्छा से साथ पीस लाल मिर्च ले लीजिए और उसको बिश से काट लीजिए कट के कटरी में जो धान का फेड़ छोटा छोटा है उसको उपर चारो दीख छड़ा दीजिए के बाद उसके बाद आप लोगों को क्रासिन का ओईल लेना है ज्यादा नहीं 8 से 2 बूंद आप उसको कैब में ले लीजिए मैं जो इसे ले रहा हूँ अब लोग देख रहे हो ऐसे लेके चारो पास एक-एक बूंद करके दे दीजिए उससे आप लोगों को फाइदा होगा जो बाड्स का सरेर में जो कीड़ा होता है नहीं होगा आप लोगों को बहुत बड़ा फाइदा मिलेगा उसके बाद आप लोग काट्री का मिडिल पॉंट में थोड़ा सा डाउन कर ले जिए ऐसे और धान का खोसा मतलब चावल का जो खोसा होता है वो बीज में बीज में थोड़ा सा दे दीजिए ज्यादा नहीं थोड़ा सा दे जी उसमें अब लोगों को फाइदा क्या होगा ओही भी अंडा तुटेगा नहीं ठिक ठाक से बैठा रहेगा इधार उधार नहीं जाएगा देखिए दोस्तो जैसे जैसे मैंने दिखाया आप लोगों को ऐसे करना है बहुत पॉफेट मिलेगा आप लोगों को देखिए दोस पिस अंडा आप बैठेंगे तो मिनिमाम नो से आठ से नो पिस चुजा निकलेगा एक दोटो तो मिस होगा ही होगा भया ओ मेरे हाद में भी नहीं है और आप लोगों हाद में भी नहीं है और एक बात जिस जिस भाया मेरे चलेंग में नया है ओ सब भाया को मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगी जिए मेरा चलेंग सब्सक्राइब कर लिजे बहुत अच्छा अच्छा टिप्स आप लोगों को हांसील और टेमपाटेल जो भी है सब बाट्स का टिप्स मिलेगा यहां पर भीटो खत्म नहीं हो रहा है दोस्तों और भी कुछ टिप्स लीजिए सुन लीजिए जैसे अंडा में बैठेगा तो एक से आठा दिन तक आपको पार डे एक से दो बार अंडा को घुमाना पड़े दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आप लोग देखेंगे तुझा एक वान डे से वान मान तक कैसे पीडमेन किया जाए थैंक्यू दोस्तों ऐसे टीप्स चाहिए तो दोस्तों मेरा चलेन सब्सक्राइब कर लिजिए मेरा चलेन का नाम दिपक हांसिल भर्म ओएस्ट बेंग थैंक्यू दोस्तों